Hey friends, welcome to our next video. I hope आपको मेरी लास्ट वीडियोस के सभी टॉपिक क्लियर हैं और अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुई तो गाइस कमेंट सेक्शन में बता देना और गाइस वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि मुझे रिस्पॉन्स मिले, कुछ अगर पता चले, अगर आपको वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है गाइस। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है underwriting of shares and debentures, ठीक है। तो इसको समझाने के लिए पहले इसको रीड करने से पहले मैं आपको एक जस्ट एग्जांपल समझाना चाहूँगी ताकि आपको इसको समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। हम यहाँ पे एक एग्जांपल ले रहे हैं तो I hope आपको वो समझ आएगी, ठीक है। एग्जांपल ले रहे हैं हम ऐसे, यहाँ पे एक एबीसी कंपनी है, ठीक है। आप A B C X Y Z कुछ भी कंपनी है, ठीक है। एक न्यू कंपनी खुली है यहाँ पे, तो इसको ना अपने शेयर्स इशू करने हैं पब्लिक में, ठीक है। शेयर्स को इशू करना है इसको पब्लिक में, issue shares on public, issue shares on public. तो ये अगर अब जैसे ये कंपनी न्यू है, जैसे कि हमने बताया कि ये कंपनी न्यू है, अब इसको अपने शेयर्स पब्लिक को इशू करने हैं, तो अगर ये डायरेक्टली पब्लिक में इशू करती है शेयर्स, ठीक है, पब्लिक में शेयर्स को इशू डायरेक्टली करती है, तो क्या पब्लिक इसके शेयर्स को सब्सक्राइब करेगी? पब्लिक इसको जानती नहीं है, ये तो नई खुली है, तो क्या पब्लिक इसके शेयर्स को सब्सक्राइब करेगी? नो, नहीं करेगी ना। तो इसकी वजह से अगर कंपनी, अब जैसे कंपनी न्यू है तो इसको लॉस भी तो हो सकता है ना, अगर पब्लिक इसके शेयर्स को सब्सक्राइब नहीं कर रही है, और अगर ये कंपनी मतलब पब्लिक के इसके शेयर्स को वन ट्वेंटी डेज़ के अंदर सब्सक्राइब नहीं करती है, तो इसको जितने भी एक दो शेयर्स की जो भी पेमेंट या एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई होती है वो भी इसको रिटर्न करनी पड़ जाएगी, क्योंकि ये लॉ के अकॉर्डिंग रूल है, ठीक है। तो इसकी इस वजह से कंपनी अगर कोई न्यू खुलती है तो वो क्या करती है, वो तीन बंदों के साथ एग्रीमेंट या कुछ भी दो बंदे या कुछ भी ले लो, एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, ठीक है, पी क्यू आर की एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये तीन बंदे हैं जैसे मैंने लिए, आप दो ले लो, एक ले लो, जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। तीन बंदे हैं, ठीक है। ये कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकते हैं, बैंक्स हो सकते हैं, कोई भी जॉइंट कंपनी हो सकती है, ठीक है, जॉइंट अकाउंट पार्टनरशिप वाली कंपनी हो सकती है, बैंक्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं तीनों, कुछ भी अज्यूम कर लो इन तीनों में से, ठीक है। जॉइंट कंपनी हो सकती है ये, ठीक है। अब ये एबीसी इनके साथ एक एग्रीमेंट करेगी, एबीसी कंपनी इनके साथ एक एग्रीमेंट कर रही है, ठीक है। कम एबीसी के टोटल हैं अस्सी हज़ार शेयर्स और ये पब्लिक को इशू करना चाहती है, ठीक है। बट ये इनको बोलेगी, ये इनके साथ एक एग्रीमेंट करेगी कि भाई मेरे शेयर्स आप लोग पब्लिक को सब इशू करवाओ, ठीक है। ये तीनों ये काम फ्री में तो नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। तो एबीसी कंपनी इनको एक कमीशन देगी इसके बदले में, कमीशन, ठीक है। एबीसी कंपनी इनको कमीशन देगी। पहले कमीशन का एक रूल है, क्योंकि लॉ के अकॉर्डिंग कमीशन बैंड है या रेस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। तो कमीशन जो है वो शेयर्स के ऊपर, शेयर्स और Debentures दोनों है ना, इसमें शेयर्स के ऊपर फाइव परसेंट मैक्सिमम और Debentures के ऊपर टू पॉइंट फाइव परसेंट दी जाती है, ठीक है। और ये सिर्फ दोनों ही इशू प्राइस के ऊपर दी जाती हैं, जिस रेट पे हम इशू कर रहे हैं उस इशू प्राइस पे दी जाती है कमीशन, ठीक है। सेकेंडली, अब ये इन तीनों को कमीशन देगी अगर ये इसके शेयर्स को मतलब पब्लिक से सब्सक्राइब करवाएंगे। तो इन तीनों ने अपना बता दिया कि इसने बत-, इसने बोला मैं फोर्टी थाउजेंड करवा दूंगा, इसने बोला मैं ट्वेंटी थाउजेंड करवा दूंगा और इसने बोला टेन थाउजेंड थर्ड वाले ने, ठीक है। अब इन्होंने बोला कि ये पूरी कोशिश करेंगे पब, ये तीनों रेप्यूटेड कंपनीज हैं, रेप्यूटेड कंपनीज हैं, मार्केट में इनकी बहुत अच्छी रेपुटेशन है, ठीक है। अब ये तीनों कंपनीज क्या करेंगी, ये तीनों कंपनीज ने इस कंपनी के साथ अगर एग्रीमेंट किया है तो इनको गारंटी दी है कि अगर पब्लिक से ये पूरी कोशिश करेंगी इन शेयर्स को सब्सक्राइब करवाने की, और अगर कुछ कम, मतलब जैसे अब ये चालीस हज़ार है, ठीक है, इसमें से कंपनी ने किसी सब्सक्राइबर्स ने पैंतीस हज़ार तक सब्सक्राइब कर भी दी है पब्लिक ने, ठीक है। तो ये कंपनीज जो हैं ये गारंटी दे रही हैं, जो अगर कुछ शेयर्स बच जाएंगे, अगर उसको पब्लिक सब्सक्राइब नहीं कर रही है तो वो कंपनी खुद सब्सक्राइब करेगी उन शेयर्स को, इसका लॉस नहीं होएगा क्योंकि इसने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इन पे डाल दी। अब ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सभी शेयर्स को पब्लिक के थ्रू सब्सक्राइब करवाना, ठीक है। अब ये तीन-, तीनों कंपनीज करेंगी और अगर पब्लिक बाय चांस नहीं करती तो ये उसका खुद सब्सक्राइब करेंगी कंपनीज इन शेयर्स को, ठीक है। इसके बदले में इनको क्या मिलेगी, कमीशन। ये काम फ्री में नहीं करेंगे ये लोग, इसके बदले में इनको मिलेगी कमीशन और ये इसका काम करेंगे। तो ये तीन बंदे हमारे कहलाएंगे अंडरराइटर्स, ठीक है। अंडरराइटर्स के थ्रू अपने शेयर्स को इशू करना पब्लिक में, ये न्यू कंपनीज मोस्टली करती हैं, ठीक है। आपको I hope example थोड़ी समझ आई। अब हम हमारे नोट्स की तरफ चलते हैं जो हमने बनाए हैं, ठीक है। अब आपको अच्छे से समझ आएगा। Underwriting is an agreement, एक उन्होंने अंडरराइटर्स के साथ एग्रीमेंट किया, ठीक है, whereby the underwriters insure the company, जहाँ पे अंडरराइटर्स कम इंश्योर मतलब गारंटी देते हैं कंपनी को that in case the shares and debentures, अगर कोई केस में मतलब सिचुएशन में शेयर्स या Debentures नहीं सब्सक्राइब करती, not subscribe by the public, तो जो भी बैलेंस ऑफ शेयर्स बचेंगे the balance will be taken up by the underwriters, तो उसको अंडरराइटर्स मतलब खुद सब्सक्राइब करेंगे उन शेयर्स को या उसका बैलेंस खुद लेंगे, मतलब अपने ऊपर ले लेंगे, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट इंट्रो समझ आई। Then underwriters, the persons और institutions underwriting a public issue of shares और debentures are known as underwriters. जो इंस्टीट्यूशंस के थ्रू पब्लिक को शेयर्स इशू किए जाते हैं या Debentures इशू किए जाते हैं उनको अंडरराइटर्स बोलते हैं। अंडरराइटर मैंने अभी आपको एग्जांपल के थ्रू समझाया ना कौन होते हैं, जो बंदे किसी नई कंपनी के शेयर्स को पब्लिक में इशू करते हैं वो होते हैं अंडरराइटर्स, ठीक है। Then है ब्रोकर्स। ब्रोकर्स Procure the subscription to the shares और debentures from the public on the behalf of the company. जैसे कि अंडरराइटर्स ही हो गए, ठीक है, Broker सब्सक्राइब करवाते हैं शेयर्स और Debentures को फ्रॉम द पब्लिक के through on the behalf of the company, company के बिहाफ पे, and in lieu of these services they get remuneration in the form of brokerage. इसके बदले में उनको रेमुनरेशन सैलरी मिलती है। अंडरराइटर्स ने आगे ब्रोकर्स रखे होते हैं जो कि कंपनी के बिहाफ पर पब्लिक से शेयर्स को सब्सक्राइब करवाते हैं, ठीक है, और कंपनी उसको उसके बदले में रेमुनरेशन प्रोवाइड करती है। I hope आपको तीनों चीज़ें पता चल गई। इंट्रो बता दिया अंडरराइटर्स क्या होते हैं, देन उसके अंदर अंडरराइटर्स ने अपने अंदर ब्रोकर्स रखे होते हैं, ठीक है। देन है types of underwriting agreements. Types of underwriting agreements, following are the types of underwriting agreements. Complete underwriting. If the whole issue of shares or debentures of a company is underwritten, it is called complete in underwritten. अगर फुल मतलब कंप्लीट अंडरराइटर अंडरराइटर्स को दे दिए हैं शेयर तो उसको फुल्ली कंप्लीट Underwriting शेयर्स बोल देंगे हम, ठीक है। देन नेक्स्ट है partial underwriting. If part of the issue of shares और debenture of a company is underwritten, मतलब शेयर जो हमने इश्यू करने थे उसका कुछ पार्ट हमने अंडरराइटर्स को दिया है, ठीक है, then it is called partial underwriters, तो उसको हम पार्शियल अंडरराइटर्स बोलेंगे। देन फर्म Underwriting में क्या है? Firm underwriting means when an underwriters agree to buy a definite number of shares or debentures in addition to the shares or debenture he has to taken under the underwriting agreement. Firm underwriting में क्या होता है कि फर्म Underwriting का मतलब है कि जो अंडरराइटर्स हैं, जैसे हमने पी क्यू आर लिया था, जो अंडरराइटर्स हैं वो एग्री हैं कुछ शेयर्स को बाय करने के लिए, मतलब वो भी इंटरेस्टेड हैं बाय करने में, buy a definite number of shares और डिबेंचर इन एडिशन, उनके अलावा जो उन्होंने एग्रीमेंट किया था वो तो था ही था, उनके अलावा एडिशन में कुछ वो बाय करना भी चाहते हैं। Addition to the shares और debenture he has to take under the underwriting agreement. In case of firm underwriting has underwriting the underwriters get priority over the general public. अगर वो अंडरराइटर्स की जगह जनरल पब्लिक को प्रायोरिटी देते हैं। If shares और Debentures आर ओवर सब्सक्राइब्ड, मतलब ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब्ड हो जाते हैं, ठीक है, even if the issue is over subscribed the underwriters are liable to take up the agree number of shares और Debentures. अगर ओवर सब्सक्राइब अगर ज़्यादा हो जाते हैं तो भी अंडरराइटर्स की जिम्मेवारी है, और अगर कम सब्सक्राइबर हो जा कम सब्सक्राइब हो जाते हैं तब भी वो अंडरराइटर्स की जिम्मेवारी है, क्योंकि उन्होंने उसके साथ एग्रीमेंट किया है, ठीक है ना।
तो अब अगर वो जैसे अब वो खुद भी इंटरेस्टेड हैं और वो पब्लिक को भी करवाएगा, तो अगर वो शेयर्स कम पड़ गए तो ये भी अंडरराइटर्स की जिम्मेवारी। और अगर ज़्यादा सब्सक्रिप्शन आ गई, सब बोल रहे हैं मेरे को शेयर्स लेने हैं, सबने सब्सक्राइब कर दिया, तब भी वो अंडरराइटर्स की ही प्रॉब्लम है, ठीक है। फर्म Underwriting हो गया। Then sub underwriting. Sub underwriting is one in which an underwriters gets a part of issue further underwriters by another underwriter. Sub underwriting में क्या होता है, इसमें which an underwriter gets a part of issue, part of issue वो लेते हैं, ठीक है, फर्दर अंडरराइटर का, further underwriter by the another underwriter. तीन अंडरराइटर्स हमने देखे थे ना, पी क्यू आर, तो अब एक ही पब्लिक सब्सक्राइब कर रही है, ठीक है, काफ़ी सारे शेयर्स को सब्सक्राइब कर रही है, तो वो ये नहीं है। अब जैसे दो बंदे हैं पी और क्यू, ठीक है, इसने इतने शेयर्स लिए चालीस हज़ार और उसने लिए बीस हज़ार, ठीक है, इसके चालीस के चालीस हो गए, इसकी पब्लिक और मांग रही है सब्सक्राइब करने को और इसके पास पड़े हैं, तो ये इसके भी करवा सकता है, ठीक है ना। Further another underwriter, this is done to the reduce the risk involve in underwriting. इससे क्या होता है, जो रिस्क होता है वो, वो रिड्यूस हो जाता है। In sub underwriting shares haven to take up by the sub underwriters and commission will be pay by pay by underwriters, और उनको कमीशन भी मिलती है इसके बदले में, वो तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद मिल आता है टॉपिक हमारा Underwriting commissions का, ठीक है। It is the consideration, consideration मतलब समथिंग इन रिटर्न जो उनको मिलता है उनका काम करने के बदले में। It is the consideration which is payable to the underwriters for the underwriting the shares और Debentures ऑफ द कंपनी, जो उनको अंडर कंपनी के शेयर्स को सब्सक्राइब करवाने के बदले में मिलता है वो होती है Underwriting commission. इसका आपको आपकी बुक में भी एक फॉलोइंग टेबल मिल, लिखा हुआ एक मिला मिल जाएगा। वैसे जो मैंने आपको अभी बताया कमीशन का रेट वो ये है, कमीशन के ऊपर जो शेयर्स के ऊपर रेट होता है वो फाइव परसेंट होता है और Debentures के ऊपर टू पॉइंट फाइव परसेंट होता है और इसका इश्यू प्राइस फिक्स होता है, ठीक है गाइस। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आई। इसका टेबल आपको बुक में अलग से given होएगा, आप देख सकते हो या नेट से सर्च कर लो, Underwriting commission आपको मिल जाएगा। Then next है मार्केट और अनमार्केट applications, Marked और अनमार्क्ड applications. Then guys देखो यहाँ पे अब क्या लिख रखा है, शेयर्स और Debentures issue by a company, जो भी शेयर्स या Debentures इशू किए जाते हैं by a company are usually underwritten by two और मोर फर्म्स, उनको दो या तीन फर्म्स लेती हैं, ठीक है, इन अ प्रोपोर्शनेट रेशो, जो भी उन्होंने डिसाइड की होती है कि मैंने इस इतने शेयर्स लेने हैं, ठीक है, underwriters in an agree ratio, जो भी उन्होंने रेशो डिसाइड की होती है। Every underwriter try to sell the maximum number of shares, her underwriter क्या ट्राई करता है कि वो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स को सेल करे and the maximum number of shares and debentures in order to reduce his risk, ताकि उनका जो रिस्क है, मतलब अगर नहीं सब्सक्राइब हुए तो उनको खुद को लेने पड़ेंगे, ये उनके लिए एक रिस्क ही है, तो उसको कम करने के लिए। Generally in order to distinguish, distinguish the form of one underwriter from that of other and to determine the liability of the individual underwriters, such stamped applications are called marked applications. The देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, जनरली जो ऑर्डर्स होते हैं, ठीक है, वो अलग होते हैं form of one underwriters from that of others, बाकियों से अलग होते हैं और उसको डिटरमाइन करने के लिए the liability of the individual underwriter, individual underwriter की क्या लायबिलिटी होती है, सच स्टैम्प्ड applications होती हैं उसके बीच में, ठीक है, जो जिनके ऊपर स्टैम्प्ड है, मतलब उस बंदे का नेम लिखा हुआ है या कुछ भी एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है, तो उस, वो स्टैम्प्ड हो गई एक तरह से, तो उसको हम अलग कर लेंगे। देखो stamped applications are called marked application, उनको एक तरह से Marked applications बोल सकते हैं। The application form which are receive by the company without any name, जो उनको बिना किसी नेम की रिसीव होती है, मतलब उसके ऊपर ना नेम ना कुछ, कुछ नहीं लिखा होता, एड्रेस वगैरह कुछ नहीं लिखा होता। Of the underwriters are called unmarked application, उनको हम Unmarked applications कहते हैं। एक होती है Marked, एक होती है अनमार्क्ड। ठीक है गाइज, आई होप आपको ये टॉपिक समझ आया है मेरा Underwriting of Shares and Debentures, और आपको नोट्स समझ आए हैं जो मैंने बनाए हैं। ठीक है गाइज, vedio को लाइक शेयर कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना ताकि वो भी इस vedio का फ़ायदा उठा सकें। बाय बाय गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट vedio में।